नमस्ते viewers, welcome to Jaipur Dialogue USA and Jaipur Dialogue. And आज 15 अगस्त है, स्वाधीनता दिवस मनाई जा रही है। मैंने अपना एक मैसेज आपसे पहले शेयर किया था, जिसमें कि हमने ये कहा था कि हमने ये स्वाधीनता के दिवस पे क्या-क्या शिक्षाएं मिली हमें, हमने क्या सीखा। और स्वा-, स्वाधीनता कोई एक श-, एक वक्त का स-, मुद्दा नहीं होता, इसके लिए हमें हर जी, पूरे जीवन भर प्रोटेक्ट और डिफेंड करना पड़ेगा और इसके लिए हमें हमेशा काम करते रहना पड़ेगा। आज चर्चा करेंगे एक खास व्यक्ति विशेष पर। यूएस के कांग्रेसमैन हैं रोहित खन्ना, जो पॉपुलरली जाने जाते हैं Ro Khanna के नाम से। रोहित को रो बना दिया, चलिए अमेरिका में वो चलता है, लेकिन वो बहुत ही बड़े फेमस और बहुत ही सफल कांग्रेसमैन हैं भारत के, लेकिन वो डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं और डेमोक्रेटिक पार्टी होने के, के कारण उनका जो है एक पूरा विश्वास जो है, जो आजकल की डेमोक्रेटिक पार्टी है वो सोशलिस्ट एजेंडा पे लगे रहते हैं और एक ह्यूमन राइट्स और फ्रीडम के मामले में वो हर जगह भारत में हस्तक्षेप करते रहते हैं, टीका टिप्पणी करते रहते हैं और निंदा करते रहते हैं। तो रोहित खन्ना जो हैं, Ro Khanna जो हैं, अभी भारत की यात्रा पे हैं और उन्होंने बहुत सारी बातें कही हैं। अमिताभ बच्चन जी से जाके मिले, अपने दादाजी के, के बारे में चर्चा की कि उनका ऐतिहा-, ऐतिहासिक कंट्रीब्यूशन क्या रहा है, सब, सब, सब बहुत अच्छी बात है। उन्होंने दो चार बातें कही हैं जिसकी मैं उनकी सराहना करता हूं, जिसमें उन्होंने कहा है कि पंजाब भारत का सेटल्ड एरिया है और उसमें खालिस्तानियों का कोई भी, कोई, कोई भी कोई डिमांड लेजिटिमेट नहीं है। दूसरी बात उन्होंने ये भी कही है कि चाइना के बारे में कि चाइना का भारत पे हस्तक्षेप करने का प्रयास बिल्कुल गलत है और वो भारत के साथ, अमेरिका भारत के साथ है। ये सब बातें अच्छी हुई हैं, लेकिन एक बात और भी आती है कि Ro Khanna जो हैं, उनका, उनका अगर पूर्व पक्ष करेंगे तो हम ये भी देखते हैं कि उन्होंने भारत के विरुद्ध, मोदी जी के विरुद्ध काफी चर्चाएं की हैं। उन्होंने यहाँ पे, उन्होंने यहाँ पे स्वाधीनता, फ्रीडम के नाम पे, फ्रीडम और ह्यूमन राइट्स के नाम पे उन्होंने भारत पे बड़े आक्षेप लगाए हैं। इस बात को हमें भूलना नहीं चाहिए। वो बर्नी सैंडर्स के सोशलिस्ट कार्यकर्ता हैं, बड़े सपोर्टर रहे हैं और कभी-कभी वो बाइडन के खिलाफ भी बोलते हैं, असहमति अपनी प्रकट करते रहते हैं। तो इस बात को याद रखते हुए हमें चलना पड़ेगा आगे, क्योंकि, क्योंकि वो डेमोक्रेटिक पार्टी की जो एक मूल स्थिति है वो हर वोट जो इंडिया के खिलाफ होता है वो उसमें हमेशा शामिल होते हैं। तो उनके जो सहयोगी लोग जो हैं, फेलो कांग्रेसमैन जो हैं, राजा कृष्णमूर्ति, डॉक्टर अमी बेरा, प्रमिला जयपाल और वो खुद, वो हमेशा से इस बात पे भारत पे आक्षेप करते रहते हैं, 370 क्यों हुआ, सीएए क्यों हुआ। भारत जो अपनी आंतरिक स्थिति को मजबूत करना चाहता है उस पे वो हमेशा टीका टिप्पणी करते रहते हैं। इस बात को हमें कभी भूलना नहीं चाहिए। और भारत के जो निवासी हैं यहाँ पे, जो हम इंडियन अमेरिकन हैं, इस सवाल को हमें हमेशा उठाना पड़ेगा कि आप हैं कहाँ। तो उन्होंने इस समय, एक समय में वो पाकिस्तान कॉकस के मेंबर थे, इमरान खान के साथ बहुत बड़ी तस्वीरें ली हैं उन्होंने। उनके, उनका जो कांग्रेसी कार्यकर्ता का जो अभियान शुरू हुआ था उसमें बहुत सारे भारत विरोधी लोगों ने उनका समर्थन किया, पैसे दिए, यहाँ तक कि खालिस्तानियों को भी उन्होंने उनका विरोध यहाँ पे नहीं किया। ह्यूमन राइट्स के नाम पे, एम्बिशंस एंड फ्रीडम के नाम पे उन्होंने उसका सपोर्ट किया था। मैं उनसे हमारा कुछ भी लेना देना नहीं है, लेकिन उनके इस पॉलिसीज को हमें हमेशा याद रखना पड़ेगा। आज जो भारत की महानता आई है सामने, जो उन, उन जो अभी उनका जो रुख बदला है, वो सिर्फ एक कारण से बदला है, क्योंकि वो जान गए हैं कि भारत पे जो, भारतीयों पे जो कास्ट बेसिस करके जो कैलिफोर्निया में एस बी फोर ओ थ्री वगैरह जो हो रहा है, उसके विक्टिम वो भी हो सकते हैं। सोचिए इस बात को। इसलिए अब जो है वो इस मामले को समझने लगे हैं कि भारत जो है संसार भर में बहुत ही मजबूत हो गया है, भारत की छवि बहुत अच्छी हो गई है, भारत की जो है इकोनॉमिक स्थिति जो है वो बहुत ही दमदार है, और चाहे इंडिया जो है, यूनाइटेड स्टेट्स जो है भारत से इकोनॉमिक कोलैबोरेशन में बहुत ही प्रया, बहुत प्रयास कर रहा है उसका। तो इस चीज को हमें कभी भूलना नहीं चाहिए और इसके पीछे जो है हमें उनसे सवाल पूछने होंगे। जितने भी भारतीय मूल के यहाँ पे जो हमारे कांग्रेसमैन हैं, प्रमिला जयपाल, you know, ये राजा कृष्णमूर्ति, डॉक्टर अमी बेरा और Ro Khanna, इन सबों से हमें ये पूछना पड़ेगा कि आप भारत के विरुद्ध हैं, हिंदुओं के विरुद्ध हैं, या आप उनका पूरा सपोर्ट करते हैं। जिस ह्यूमन राइट्स और डेमोक्रेटिक एस्पिरेशन के पीछे वो भारत के अपोजिशन को सपोर्ट करते हैं, जो यहाँ पे काम कर रहे हैं, इस बात की चर्चा हमें उनसे करनी पड़ेगी। अमिताभ बच्चन हुए या जो भी इमोशनल बातें होती हैं वो तो अपनी जगह पे हैं, लेकिन इस बात का हमें यहाँ पे और भारत में भी ये सवाल उठाना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमने ये सवाल ना उठाया तो हम अपनी टेरिटरी को सीड कर देंगे, वो जाने देंगे। जो कहते नहीं है कि जैसे चाइना की पॉलिसी है, इंक्रोचमेंट से कैप्चर करते हैं लैंड वो। उसी तरह से हमें इनको इंक्रोचमेंट नहीं करने देना है। इस बात को हमें बिल्कुल मान के आगे बढ़ना है। मैं रिपब्लिकन हूँ, मैंने रिपब्लिकन टिकट पे यहाँ पे लास्ट ईयर हमने कोशिश की थी, जो हम बहुत छोटे से वोट से हार गए थे। उसका मुझे कोई दुख नहीं है, लेकिन फिर लड़ूँगा। अगर रिपब्लिकन पार्टी ने मुझे कहा तो मैं फिर लड़ूँगा। और इस बात को मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ कि कोई भी भारत विरोधी काम जो होगा उसका हम बिल्कुल दिलो जान से उसका अपोजिशन करेंगे। और हम इस बात पे बिल्कुल सहमत हैं इस बात से कि डेमोक्रेटिक पार्टी का जो भी एंटी इंडिया एफर्ट होगा उस पे हम उस बिल्कुल सक्षम होके उसकी चर्चा करेंगे और सक्षम होके उसका विरोध करेंगे। दूसरी बात यह है कि डेमोक्रेटिक पार्टी जो है ना, वो इंडियन के वोट की उतनी दाद नहीं देता। ये सब जानते हैं यहाँ पे। हम जो हैं यहाँ पे इंडियंस जो हैं, डेमोक्रेटिक पार्टी ने हमें टेकन फॉर ग्रांटेड किया हुआ है। उन्होंने कह दिया है कि ये कहीं जाने वाले हैं नहीं, ये हमें ही वोट देंगे हमेशा। तो इस बात को भी मैं भारतीयों से कहता हूँ यहाँ पे जो इंडियन अमेरिकन्स हैं कि इस बात को हमेशा ठान लीजिए कि जो भी भारत विरोधी होगा, चाहे जो भी मूल मुद्दा हो ह्यूमन राइट्स और डेमोक्रेटिक एस्पिरेशंस और फ्रीडम के नाम पे, उसको हम अपोज करेंगे। इसका जो, इसका बीड़ा अगर हमने नहीं उठाया तो भारतीयों को बहुत नुकसान होगा। और आज की तारीख में हमने इसकी चर्चा कई बार की है, कास्ट का जो बुलेट बना के जो हमें फायर किया जाता है हम पे, इससे हमें झुकना नहीं है। हमें इस बात को आगे बढ़ाना पड़ेगा कि वर्ण जो है हमारा जो संस्कार है वर्ण का और जाति का, इसे हमें दुनिया भर को समझाना पड़ेगा और इसका बीड़ा जो है हमें ही उठाना पड़ेगा। आप सबों को, कोई एक व्यक्ति विशेष नहीं कर सकता। हम सबों को इस बात की चर्चा करनी होगी, दुनिया को बताना पड़ेगा कि हम कास्ट पे विश्वास नहीं करते। कास्ट की जो डिस्क्रिमिनेशन है उस पर भारत में बहुत काम भी हुआ है। और एक और बड़ा मुद्दा है, जो हिंदू जो कास्ट के नाम पे झुक जाते हैं, डिफेंसिव हो जाते हैं, वो मत होइए। आप उस पे इस बात को, बात की चर्चा करिए कि ये हमारा विधान नहीं था। हमारा विधान है वर्ण और जाति का, जो कि कर्म से जाना जाता है। आप क्या करते हैं वही आपको डिफाइन करता है। Just because I am X और Y doesn't mean anything. What matters is what we do. That is what the defining character of a Hindu है कि हम कर्म करते हैं, अपने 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 आस्था पे, अपने धर्म पे विश्वास करके आगे चलते हैं। और हमारा जो फिलोसफी है वसुधैव कुटुंबकम का, ये कोई नाम के वास्ते का डेफिनेशन नहीं है, ये तो डेफिनेशन नेचर का है। और रिपब्लिकन पार्टी भी ने, नेचर पे विश्वास करती है, हमें भी उनको साथ लेना पड़ेगा। आपको, आप जानते हैं इस बात को, इसकी चर्चा हमने की भी है कि विवेक रामास्वामी ने जब उस पे आप, उस पे प्रहार हुआ था कि आप तो हिंदू हैं, जुडियो क्रिश्चियन वैल्यू से कैसे आपका तात्पर्य बनेगा? तो उन्होंने बड़ा अच्छा सा बताया था कि वैल्यूज़ जो होते हैं ना, वैल्यूज़ पे हमारी बहुत जगह सहमति है। इस बात को भी हमें आगे बढ़ाना पड़ेगा। तो Ro Khanna हो, अमी बेरा हो, राजा कृष्णमूर्ति हो, आप या प्रमिला जयपाल हो, अगर आप भारत पे प्रहार करते हैं तो हमें वो मंजूर नहीं है। इस बात की चर्चा करते हुए मैं आज से आपसे यही अनुरोध करूँगा कि हमें सक्रिय होना पड़ेगा, जागरूक होना पड़ेगा, उठना पड़ेगा अपने धर्म की युद्ध के लिए। अगर हम ना न उड़े और हमने उठा, हम ना उठे और हमने इसका इसका प्रश्न नहीं पूछा, तो वो प्रश्न जो है वो ऐसे ही खड़ा रहता है और दूसरे हमें डिफाइन करने लगते हैं। तो भाई और बहनों, thank you Ro Khanna for speaking up for India and saying that US is with India. ये महत्वपूर्ण बात है। आप कांग्रेस, आप डेमोक्रेटिक पार्टी के उभरते हुए बहुत सफल नेता हैं और आपकी, आपने ये भी कोशिश, आपको भी ये कोशिश करनी है कि आप भारत, भारतीय मूल के राष्ट्रपति बने। अगर रामास्वामी अगर इस बार न जीते तो आप आए और ये भारत के लिए एक अच्छी बात है। बस इन, इन्हीं चर्चाओं के साथ आज आपको भारत की स्वाधीनता दिवस पे बहुत अभिनंदन। और मैं हमेशा से कहता हूँ, भारत की स्वाधीनता को हमें प्रोटेक्ट और डिफेंड करना है हर हालात में और हमें अपना नैरेटिव आगे बढ़ाना है। Please like, support and you know, subscribe to our channel, and we will continue to talk about ourselves, our belief, our dharma और इसके साथ साथ सत्यमेव जयते। Thank you.